दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि Indian Air Force की तरफ से 36 Rafale एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद एक बहुत बड़ा मेगा टेंडर मतलब 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर एक टेंडर जारी किया गया है, जिसे MRFA मतलब multi role fighter aircraft tender कहा जाता है। और दोस्तों, इस टेंडर में अब तक भारत के सामने करीबन 8 एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव रखा जा चुका है और ये सभी एयरक्राफ्ट दुनिया का वन ऑफ द बेस्ट एयरक्राफ्टों में गिना जाता है। पर दोस्तों, हाल ही में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का फ्रांस का दौरा हुआ था, तब खबरों में इस बात का जिक्र किया गया कि इंडियन नेवी के लिए भी 26 Rafale एयरक्राफ्टों को परचेस किया जा रहा है। और दोस्तों, उसके बाद जिस तरीके की मीडिया रिपोर्ट खुल के आगे आ रहा है, उससे तो यही लग रहा है कि शायद MRFA tender के अंतर्गत भी भारत के द्वारा Rafale एयरक्राफ्टों को ही परचेस किया जाए। और दोस्तों, अब कुछ मीडिया रिपोर्टों में इन बातों का भी खुलासा करते हुए ये कहा जा रहा है कि MRFA tender मतलब 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में Rafale एयरक्राफ्टों के जो दावेदारी है वो अब अन्य एयरक्राफ्टों के मुकाबले में काफी स्ट्रांग हो चुका है। अब दोस्तों, बीते कुछ महीनों के अंदर जो घटना घटा है उससे तो यही अंदाजा लग रहा है कि Indian Air Force के जो 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर है ये अपने समाधान के तरफ आगे बढ़ रहा है। और इस दरमियान फ्रांस के प्रमुख एयरक्राफ्ट निर्माता डैसॉल्ट एविएशन फिलहाल इस टेंडर के एक प्रमुख दावेदार के रूप में भी उभर के आया है। बेसिकली दोस्तों, इसके पीछे जो मेन कारण है वो भारत और डैसॉल्ट एविएशन के बीच में बनने वाला घनिष्ठता है। अब दोस्तों, टोटल भारत के सामने 8 एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव रखा गया है, लेकिन Rafale एयरक्राफ्टों को ही बार बार एक प्रमुख दावेदार के रूप में इसलिए देखा जाता है क्योंकि इसका इतिहास में भी एक छाप है। बेसिकली दोस्तों, ये जो 114 फाइटर एयरक्राफ्टों का टेंडर जिसे कि MRFA tender कहा जाता है, ये कुछ और नहीं बल्कि साल 2007-8 में भारत के द्वारा जारी किया गया 126 एयरक्राफ्टों के टेंडर का ही एक नया रूप है, जिसे कि पहले MMRCA मतलब medium multi role combat aircraft के टेंडर के नाम से पहचाना जाता था। दोस्तों, इस टेंडर के अंतर्गत साल 2012-13 के आसपास Rafale एयरक्राफ्टों को विनर घोषित किया गया। बेसिकली दोस्तों, तब टेंडर में जितने भी एयरक्राफ्टों का ऑफर किया गया था लगभग वो सभी एयरक्राफ्ट इस बार के टेंडर में भी है और इस बार के टेंडर में केवल मात्र 2 एयरक्राफ्टों को ही अतिरिक्त जोड़ा गया है। पर उस दरमियान टेंडर में डैसॉल्ट एविएशन के Rafale और यूरोपियन कंसोर्शियम के eurofighter typhoon ही सभी रिक्वायरमेंट को पूरा कर सका और फाइनल दौर तक पहुंच सका था, जिसमें डैसॉल्ट एविएशन के Rafale एयरक्राफ्टों को L1 bidder मतलब सबसे कम कीमत वाले एयरक्राफ्ट के रूप में चुना गया और इन्हीं कारणों की वजह से Rafale एयरक्राफ्ट इस टेंडर को जीता था। हालांकि दोस्तों, टेंडर जीतने के बावजूद साल 2015 में कुछ कारणों के वजह से इस टेंडर को रद्द कर दिया गया और साल 2016 में Indian Air Force के रिक्वायरमेंट को देखते हुए 36 Rafale एयरक्राफ्टों को इमरजेंसी बेसिस पे परचेस किया गया और उसके बाद ये जो पुराना एयरक्राफ्ट के टेंडर मतलब MMRCA tender था उसके स्वरूप को बदलते हुए MRFA tender में परिवर्तित किया गया। अब पिछले बार के अगर रिकॉर्ड को देखा जाए तो उसे ही बेस बनाते हुए इस बार भी डैसॉल्ट एविएशन के Rafale एयरक्राफ्टों को ही एक स्ट्रॉन्ग कंटेंडर के रूप में देखा जा रहा है। हालांकि दोस्तों यही एकमात्र कारण नहीं है, बल्कि हाल ही में नेवी के टेंडर में भी Rafale एयरक्राफ्टों को जो जीत मिला है वो भी अब इसके पीछे एक मजबूत कारण बन रहा है। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फ्रांस दौरे के दरमियान ही Rafale एयरक्राफ्टों को नेवी के next carrier base multi role fighter एयरक्राफ्टों के रूप में खरीदने को लेकर डिसीजन को आगे लाया गया है। और दोस्तों इन 26 एयरक्राफ्टों को परचेस करने के बाद इंडिया के पास टोटल 62 मतलब बासठ Rafale एयरक्राफ्ट होगा। वहीं पे दोस्तों कई सारे एक्सपर्टों के तरफ से ये भी बताया जा रहा है कि अगर Indian Air Force की तरफ से 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में भी अगर Rafale एयरक्राफ्टों को चुना जाता है तो ये एक तरीके से इंडिया के लिए ऑपरेशनल, कॉमर्शियल और लॉजिस्टिक सेंस में भी बेहतर होगा, क्योंकि ऑलरेडी इतने बड़े संख्या में मतलब करीबन बासठ संख्या में एयरक्राफ्ट होने के कारण इंडिया को कम से कम लॉजिस्टिक और इंफ्रास्ट्रक्चर का जरूरत पड़ेगा। दूसरी तरफ दोस्तों एयरफोर्स के बेड़े में अलग अलग टाइप के एयरक्राफ्ट होने से एक तरीके से इन सभी एयरक्राफ्टों के infrastructure, training, maintenance, even repair and overhaul को भी सेटअप करना पड़ता है और ये एक तरीके से एयरफोर्स के कॉस्ट को बढ़ाता है। पर अगर कम संख्या के मतलब अलग अलग टाइप के कम एयरक्राफ्ट हो और बड़े संख्या में हो तो ये एयरफोर्स के जो मेंटेनेंस के कॉस्ट है या फिर जो ट्रेनिंग शेड्यूल को बनाने को लेकर जो कॉस्ट होता है उसे घटा सकता है। दोस्तों फिलहाल Indian Air Force के द्वारा Rafale एयरक्राफ्टों को अंबाला एयरफोर्स स्टेशन और हसीमारा एयरफोर्स स्टेशन में डिप्लॉय किया गया है, जबकि रिपोर्ट में दावा किया जाता है कि Indian Air Force के द्वारा 36 Rafale एयरक्राफ्टों को तो परचेस किया गया है, लेकिन अगर देखा जाए तो Indian Air Force के पास इसके करीबन दुगना एयरक्राफ्टों को एकोमोडेट करने का इंफ्रास्ट्रक्चर है। अब दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि डैसॉल्ट एविएशन के साथ ऑलरेडी भारत के जो अनिल अंबानी के रिलायंस ग्रुप है उसका ज्वाइंट वेंचर है और इस ज्वाइंट वेंचर को डैसॉल्ट रिलायंस एरोस्पेस लिमिटेड कहा जाता है जो कि नागपुर में है। और यहाँ पे Rafale एयरक्राफ्टों के और डैसॉल्ट एविएशन के कई सारे अन्य एयरक्राफ्टों के अलग अलग इक्विपमेंटों का निर्माण भी हो रहा है। मतलब दोस्तों आप कह सकते हैं कि मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत इन एयरक्राफ्टों को अगर भारत में निर्माण किया जाता है तो ये एक तरीके से डैसॉल्ट एविएशन के लिए और आसान होगा। अब दोस्तों Rafale एयरक्राफ्टों को इस टेंडर में एक स्ट्रॉन्ग दावेदार या फिर कहे तो पहला पसंद के रूप में तो देखा जा रहा है, लेकिन एयरक्राफ्ट के लिए ये टेंडर फिलहाल पहले के मुकाबले में काफी मुश्किल हो चुका है, क्योंकि इस टेंडर में Indian Air Force के सामने अब करीबन आठ अलग अलग एयरक्राफ्टों का ऑफर है और दोस्तों ये जो एयरक्राफ्ट है ये कोई सा एयरक्राफ्ट किसी से कम नहीं है। दोस्तों पहले के टेंडर में मतलब 126 एयरक्राफ्टों के टेंडर में जहां पे केवल छह एयरक्राफ्टों का ऑफर था, तो इस बार इसमें दो एयरक्राफ्टों को बढ़ाया गया है और दोस्तों खाली बढ़ाया नहीं गया है बल्कि इस बार जिन एयरक्राफ्टों को ऑफर किया गया है वो क्षमता के मामले में भी पहले से आगे है। दोस्तों इस रेस में सबसे आगे तो अमेरिका है, क्योंकि अमेरिका के द्वारा इंडिया के सामने तीन अलग अलग एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है, जिनमें बोइंग कंपनी के दो एयरक्राफ्ट मतलब Boeing F A eighteen super hornet block three और F fifteen E X eagle two जैसे एयरक्राफ्ट है, तो वहीं पे लॉकहीड मार्टिन के एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों के ही एक अपग्रेडेड वर्जन एफ ट्वेंटी वन शामिल है।
रशिया इसमें दूसरे नंबर पे है और रशिया के द्वारा दो एयरक्राफ्टों का ऑफ़र रखा गया है, जिनमें एक तो है सुखोई कॉर्पोरेशन के Sukhoi S U thirty five aircraft, जबकि दूसरा है मिकोयान कॉर्पोरेशन के मिग थर्टी फाइव। और यूरोप के तीन अलग अलग देशों के द्वारा तीन एयरक्राफ्टों का ऑफ़र रखा गया है, जिनमें फ्रांस के डैसॉल्ट एविएशन के बारे में तो आप लोगों को बताने का ज़रूरत नहीं, जबकि इसके अलावा पिछले बार का जो एल टू बीडर है मतलब यूरोपियन कंसोर्शियम के eurofighter typhoon और स्वीडन के कंपनी साब ग्रुप की तरफ़ से ऑफ़र में रखा गया है J S thirty nine Gripen E aircraft. अब दोस्तों पिछले बार के टेंडर में इनमें से छह एयरक्राफ्टों का ऑफ़र ऑलरेडी था और इस बार केवल मात्र एडिशन के रूप में बोइंग के एफ़ फिफ्टीन ई एक्स और सुखोई कॉर्पोरेशन के सुखोई एस थर्टी फाइव आया है। और पिछले बार जिन एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव भारत के सामने था, उन एयरक्राफ्टों में भी काफ़ी बदलाव किया गया है, जिनमें कि दोस्तों मिग थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट अब पहले के मुकाबले में काफ़ी ताकतवर बन चुका है और इसमें active electronical scan array radar से शुरू करके कई तरीके के नए एवियोनिक्स और हथियारों को जोड़ा गया है। एफ़ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों का ऑफ़र पहले था और उसे अब बदल के एफ़ ट्वेंटी वन किया गया है, जिसे लेकर अमेरिकी कंपनी का दावा है कि इसमें कई तरीके के नए इक्विपमेंट इवन फिफ्थ जनरेशन के इक्विपमेंट को भी लगाया गया है। बाकी रहा ग्राइपिन एयरक्राफ्ट तो पहले के टेंडर में केवल मात्र J S thirty nine C D aircraft था, लेकिन अब J S thirty nine Gripen E एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव रखा गया है, जो कि इन वेरिएंटों में सबसे मज़बूत तरीन एयरक्राफ्ट है। दोस्तों, अगर eurofighter typhoon को देखा जाए तो पहले ट्रेंच थ्री के एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया था और दोस्तों अब बताया जा रहा है कि अपग्रेडेड ट्रेंच फोर या फिर ट्रेंच फाइव एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव यूरोपियन कंसोर्शियम की तरफ़ से रखा गया है। पर दोस्तों Rafale एयरक्राफ्ट में भी बदलाव किया गया और पहले के टेंडर में जहाँ पे एफ़ थ्री आर वेरियंट था तो वहीं पे अब बताया जा रहा है कि एफ़ फोर वेरियंटों का ऑफ़र भारत के सामने रखा गया है, जबकि डैसॉल्ट एविएशन अपने एक्सपोर्ट पोटेंशियलिटी को देखते हुए एफ़ फाइव वेरियंटों को भी निर्माण कर रहा है, जो कि इसका सबसे ताकतवर तरीन वेरिएंट होगा। अब दोस्तों इन सभी चीज़ों को अगर देखा जाए तो इसमें एक तरीके से यही लग रहा है कि डैसॉल्ट एविएशन के Rafale एयरक्राफ्ट एक बहुत ही मज़बूत दावेदार है। पर इसके अलावा दोस्तों एक पॉइंट ऐसा भी है जिसे अगर कंसिडर किया जाता है तो यह डैसॉल्ट एविएशन के Rafale एयरक्राफ्टों के जीतने का सबसे बड़ा कारण होगा। और दोस्तों ये कारण है इंडिया स्पेसिफिक एनहांसमेंट। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि पिछले बार जो छत्तीस एयरक्राफ्टों को परचेस किया गया था, उनमें एक क्लॉज के तहत इन एयरक्राफ्टों को इंडिया स्पेसिफिक एनहांसमेंट के तहत अपग्रेड किया गया है। मतलब ऐसे कुछ इक्विपमेंटों को लगाया गया है जो कि संपूर्ण रूप से इंडिया के जरूरतों के मुताबिक है और जो इंडिया के एनवायरमेंट में इन एयरक्राफ्टों को ऑपरेट करने में मदद करेगा। अब दोस्तों अगर Indian Air Force की तरफ़ से फिर से Rafale एयरक्राफ्टों को परचेस किया जाता है तो ये इंडिया स्पेसिफिक एनहांसमेंट के लिए भारत को फिर से डील करना नहीं पड़ेगा और पिछले बार एक बिलियन डॉलर के लिए खर्चा किया गया था, मतलब इस बार कम से कम एक बिलियन डॉलर तो भारत को अवश्य सेफ़ होगा। जबकि अगर Indian Air Force के द्वारा Rafale की जगह में किसी अन्य एयरक्राफ्ट को परचेस किया जाता है तो फिर से उस एयरक्राफ्ट को इंडिया स्पेसिफिक एनहांसमेंट के तहत ढालना पड़ेगा। और दोस्तों ये इंडिया स्पेसिफिक एनहांसमेंट पहले ही हो जाने के कारण इस बार के टेंडर में डैसॉल्ट एविएशन के तरफ़ से अपने एयरक्राफ्टों की कीमत को पिछले एयरक्राफ्टों की कीमत के मुकाबले में कम रखना भी संभव हो पाएगा, जो कि eurofighter typhoon के लिए सबसे बड़ा चैलेंज होगा। हालाँकि रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि eurofighter typhoon एयरक्राफ्टों के कीमत को भी काफ़ी कम करने का तैयारी किया जा रहा है। और दोस्तों अगर ये बात सही होता है तो शायद इंडिया स्पेसिफिक एनहांसमेंट के इस क्लॉज के बावजूद भी डैसॉल्ट एविएशन के लिए eurofighter typhoon एक बड़ा चैलेंज बने। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि इस बार भी 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत Rafale एयरक्राफ्टों को चुना जाएगा या Rafale एयरक्राफ्ट के चुनने की संभावना इस बार पहले के मुकाबले में कम है? कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों, आज के इस video को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक video में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।